अरे इतका भेद बता रे मेरे यव तू साबत करणी करता तू ये डाली भूल जगत में केसी अरे जित देखू उत तू ही तू इसका भेद बता रे मेरे अब तू साबत करेणी कर रयो तू इसका और इस भजन का थार भी साथ साथ में जूगल जी करते जाए ता कि बिल्कुल बिल्कुल पता लगें के बजन कितना मार्मिक हैं कितना ज्यान पद हैं इसका भेद बता रे मेरे अब तू राबंद करणी करता तू ताली भूल जगत में केती ताली भूल जगत में केती चित देखो हूँ उत तू गें दू हाँ देखे प्रभू की रचना को देखे उसका विराटपन भी देखे उसका शुक्षम रूप भी देखे एक राम दशरत घर डोले एक राम गटगट में बोले एक राम का सकल पसारा एक राम जगत से न्यारा क्योंकि सजनों तूही नाम कारण तूही नाम सारन निवारन जो करेगा एक आत्रत्र आत्रु खबर है खुदा कुची ने तेट दीना वोई पेद भरेगा सजनों चौंस दी है वो चुगो भी अवश्य दे लेकिन राखणों पड़े अपने विश्वाश आदमी भूको उठे लेकिन भूको सुवे नहीं ये सारी परमात्मा की लीला है अजगर करे ना चाकरी अरे पंची करे नाकार दास मलू का यू कहे यू कि तू विचार नरकचु और करे तेरो विचार धर्योई रहेगो लाख उपाय करो धन खातर दाग लिख्यो उतनों ही मिलेगो बोर की सांज भाई पल में तो काल अचानक आए गहेगो राम भजयोन शुक्रत कीनों सुंदर यू पस्तानों पड़ेगो चिंता ना करे और काहे तो भिबला अरे पेट दिया जिन रामने वो आप देवेला आये अरे इसका बेद बतारे मेरे यवदू साबत करणी कर आजो मेली बाब बताई अमजी भाई जाओ हाथी में मोटो बन वेठो कीडी माई छोतो तो हाथ हो ये महावत उपर बेठो हो ये महावत उपर बेठो हाकणवाडो तू ये तो हुले के हाथी में मोटो बन वेठो कीडी माई छोतो तू अरे हो ये महावत उपर बेठो हाकणवाडो तू ही तू सजनों ये सत्य बात है की परमात्मा कब चाहे किसको नीचे गिरा दे और कब चाहे किसको आसमान पर बिका दे एक राजा सजनों एक शर्त राखी की जो मेरे प्रशन का जबाब दे देगा उशका मैं गुलाम बन जाऊंगा और जिसने जबाब नहीं दिया उसको मैं केद खाने मेरत दूँगा अब कापी जणा गया जबाब नहीं दे पाया एक नगर सेट जीने नौकर चाकर ने साते लेई और नगर सेट भी उन्हों ज्यानी हो नगर सेट वो जबाब देने वास्ते गयो अब ये साते एक नगर सेट हो तो उन्हें पगर क्या भी महेंगी अब उन्हें पगर कीने माता माते उचान खड़ो रेवे जब तक वो सेट वापस अंदर जान वापस नहीं आवे जिते एक शाट आट साल रहो बच्चो वो नगर सेट नी जूतारी रुखाली करम भास ते साथे अब वो बच्चो उन्हें जूतीने माता माते उठाई है सुनने जैसी भात है बहुत सुन्दर बता रहे जूतीने माता पर उठाई है हिए और झेड़ जीने करें आप जाओ जबाब देना हो से जैसी गया अंदर और राजा प्रसंद करियो है कि इश्यर हिए परमात्मा क्या है और से थी ऑध बास तो परमात्मा एप कै जैसे ने कर अब शेड जी बारे गया और मुदो छोटो गोडो शेड जी रो बच्चों पूचियो शेड जी आप गया जने तो बहुत खुश है और आया जने यूँ उदाश की करोया हो वो ले राजा एसो सवाल पूचियो जिनों जबाब मैं नहीं देशकियो इनवास से कैद में डाले ला अब बच्चों के ऐसो राजा कही जबाब सवाल पूचियो आप सो के राजा पूचियो इश्वर क्या है बच्चों के सेड जी आप एक काम करो महारा जूतारो ध्यान थेरा को और मैं राजा ने जबाब देना हूँ मैं जबाब नहीं देशकियो नगर सेट इती सफसंगा करी इती जागर नहीं करी मैं जबाब नहीं देशकियो और काल पूचियो बच्चों जबाब देदी बोले भाई जादेरा अब बच्चों के यो अंदर और राजा साब ने खमागणी करी है और पुछे राजा साब आपरो पसंद कही है राजा बोलियो इस वर क्या है परमात्मा क्या है बच्चो कैसा परमात्मा वो है जो एक मिनिट में नगर सेट ने पगर क्यारो रुखाली करनालो बनाई दियो एक मिनिट में जिनी पगारी रुखाली मैं करतो हो पगर्क्यारी आज वो मारी पगर्क्यारी रुखाली कर रही हो बारे इसमर तो वो है जो पलमिन किसी को ऊपर चढ़ा दे और गिरा दे आधा बहुत उच्छे इसलिए दाता में दाता बन बैठो फिखियारी रे भेळो तू मंग तो हो कर मांगल लागो मंग तो हो कर मांगल लागो देवन वालो तो हेतो इसका भेद बतारे मेरे यवदू साबत करणी करता तू जिस प्रकार अभी जुगल जी ने प्राणव में भजन में कहा के कैसा खेल खिलाडी का तो हकीकत में ये जो खिलाडी है ये अपने आप में खुद ही एक अचंबा है कभिरदाजी महराद अंति में कहते हैं जल धल जीव जगत तरे माई जिक दिखुँ उत तू गी तू हाँ कहत कबीर सुनरे भाई सादो कहत कबीर सुनरे भाई सादो गुरु विळिया है पूरा पूरु किसका भेद बतारे मेरे यम तू आपत करणी करता तू आपत करणी करता तू आपत करता तू